हरियाणा के एजुकेशन मॉडल की तारीफ देश और विदेशों में हो रही है। साथ ही प्रदेश में शिक्षा की क्या स्थिति है, इसी को लेकर हरियाणा के शिक्षा मंत्री कंवरपाल गुर्जर से Janta TV ने खास बातचीत की है, जिसमें उन्होंने कई अहम जानकारियां दी हैं। सुनिए क्या कुछ कह रहे कंवरपाल गुर्जर।
हरियाणा के एजुकेशन मॉडल की अब तारीफ न केवल देश में बल्कि विदेशों में भी हो रही है और इसी कड़ी में उज्बेकिस्तान का एक प्रतिनिधिमंडल हरियाणा के शिक्षा मंत्री कंवरपाल गुर्जर से मिला है और हरियाणा और उज्बेकिस्तान शिक्षा के क्षेत्र में कैसे आगे बढ़ सकते हैं इस पर चर्चा हुई है। इसके साथ ही तमाम जो शिक्षा से जुड़े हुए मुद्दे उन पर बातचीत करेंगे। सर, आज उज्बेकिस्तान के प्रतिनिधिमंडल से आपकी बातचीत हुई है, क्या चर्चा की गई है, क्या उनकी तरफ से कहा गया है?
देखिए, उन्होंने कहीं से न्यूज़ में जिस प्रकार की जानकारी मिली कि हरियाणा में जो दसवीं, ग्यारहवीं, बारहवीं के जितने भी बच्चे हैं सारों को टैब दिया गया है और टैब में सारी सुविधाओं से लेस करके दिया, सब सिस्टम उसमें अपलोड करके दिया, सारा का सारा सब सुविधाएं दी और उसके साथ साथ टू जी बी डाटा भी फ्री दिया। तो इससे वो लोग काफ़ी प्रभावित थे और उसी को देखने के लिए यहाँ आए थे और उसके बाद हमारे शिक्षा सदन में गए, हमारे अधिकारियों से मिले, हमारे टीचरों से भी मिले और लास्ट में वो मेरे से मिलने आए थे और उन्होंने मदद के लिए भी कहा है कि भाई आपका सिस्टम काफ़ी अच्छा है, हम चाहते हैं कि आप हमें भी सहयोग करो, क्योंकि इस कोरोना काल में जहां दुनिया बिल्कुल थम गई थी, लेकिन हम समझते हैं कि आपने इसका भी लाभ उठाया, आपने एक नया सिस्टम डेवलप किया, हिंदुस्तान ने बहुत अच्छा काम किया, तो हम इससे बहुत प्रभावित हैं और हरियाणा बहुत अच्छा काम कर रहा है, तो हमें इसके सहयोग की ज़रूरत है और इस प्रकार का करिकुलम वगैरह तैयार करने के लिए भी हमें भी लोगों की ज़रूरत है। तो हमने कहा कि हम सहयोग करेंगे।
हरियाणा के शिक्षा के मॉडल को देखने के लिए इससे पहले कई राज्यों के प्रतिनिधिमंडल भी यहाँ पर आए हैं, चाहे उत्तर प्रदेश की बात करें या अन्य राज्यों की बात करें, लेकिन दिल्ली की जो सरकार है वहाँ के जो मंत्री हैं वो लगातार हरियाणा के एजुकेशन मॉडल पर सवाल उठा रहे हैं। कई सरकारी स्कूलों की फोटो डालकर आप दिल्ली के स्कूलों के साथ तुलना करते हैं, लेकिन आप हरियाणा का जो मॉडल है उसकी कई जगह तारीफ भी हो रही है, चाहे वो टीचर्स ट्रांसफर पॉलिसी हो या टैबलेट देने की बात हो, लेकिन दिल्ली सरकार के निशाने पर क्यों है फिर हरियाणा की सरकार?
देखिए, अब बार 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 एक ही बात को कहते रहते हैं। अब ऐसा नहीं मैं कह रहा कि साढ़े चौदह हज़ार स्कूल हैं और साढ़े चौदह हज़ार स्कूलों में कोई कमी नहीं है। हमने अभी निर्णय लिया कि जो भी स्कूल हैं जहाँ भी जो भी कमी है, हमने दो जो हमारे एजुकेशन ब्लॉक हैं उनको चुना है, एक करनाल और एक जगाधरी। और हमने उनसे कहा कि वहाँ जिस चीज़ की भी कमी है, हमने करनाल में रखा भी कि ड्यूल डेस्क जहाँ भी कम है तो वो ड्यूल डेस्क का पूरा का पूरा कर लें। और वो एसएमसी को ही हमने उसके अधिकार दिए कि टीचर और एसएमसी मिलके ही वो निर्णय करेंगे, उसके रेट का भी सारी चीज़ का निर्णय वही करेंगे।
ऐसे ही जो सिविल वर्क है उसके लिए हमने जगाधरी को चुना है, तो वहाँ हमने एसएमसी को और टीचर को ही जिम्मेदारी दी कि वो बैठ के उसका विचार करेंगे, कितने पैसे खर्च होंगे वही काम करेंगे, हम पैसा सीधा सीधा उनको देंगे, वही वो सारा का सारा काम कराएंगे। अब ये हमारा पायलट, पायलट प्रोजेक्ट है, इसमें क्या क्या समस्याएं आएंगी हम उसको देखना चाहते हैं। अगर समस्याएं बहुत बड़ी आती हैं, मान लीजिए ठीक नहीं रहता, तो फिर हम दूसरे विचार करेंगे, और अगर हम इसमें सफल रहते हैं पूरी तरीके से तो निश्चित तौर से इसी उस पर हम पूरे हरियाणा में करेंगे। तो मैं समझता हूँ कि सारी की सारी जो कमियां दूर, लेकिन ऐसा नहीं है कि कहीं कमी नहीं है, वहाँ भी खूब कमियां हैं, लेकिन अगर आप टारगेट करके किसी स्कूल की एक फोटो डाल दोगे तो कहीं ना कहीं तो कम होती है। लेकिन जहाँ उन्होंने अपनी इतनी तारीफ कर दी कि दिल्ली ने ये कर दिया, दिल्ली ने ये कर दिया, तो आज तक के जितने सर्वे हैं उन किसी भी सर्वे में दिल्ली कभी आज तक छठे स्थान पे भी नहीं आया।
जी, यानी टॉप फाइव में तो नहीं है।
फर्स्ट, हाँ, टॉप फाइव में भी दिल्ली कहीं नहीं है आज तक भी। तो फिर किस बात का घमंड है इस बात का कि बार बार इस बात की चर्चा करना? तो वास्तविकता में दिल्ली का कोई मॉडल नहीं है, दिल्ली का कोई कामयाब नहीं है, वो केवल और केवल झूठ कर रहे हैं। वो कह रहे हैं कि हमने मेडिकल सुविधाएं इतनी अच्छी दे दी। अभी आप किसी भी सीएमओ को फोन कर लो और आप पूछो कि कोविड के दौरान आपके हॉस्पिटल में कितने दिल्ली के पेशेंट थे, आप हैरान हो जाओगे कि आपको हिसार सिरसा तक भी हॉस्पिटलों में दिल्ली का पेशेंट मिल जाएगा। होता क्या है वैसे आमतौर से पेशेंट बाहर से दिल्ली जाता है, लेकिन पहली बार ऐसा रहा कि दिल्ली से पेशेंट हरियाणा में रहा। इसका मतलब उनका सिस्टम ठीक नहीं था, फेल था सिस्टम उनका। उन्होंने जो डिमांड करी उसका कोई हिसाब नहीं किया। उन्होंने इतनी ऑक्सीजन की डिमांड कर दी जो जरूरत से कई गुना ज्यादा थी, उसका मजाक भी हुआ। तो वास्तविकता में वो सीरियस नहीं है, केवल और केवल बातें बनाने वाला काम है, करने वाला कुछ नहीं। ना ही एजुकेशन में कुछ कराया, ना ही मेडिकल में कुछ कराया। हरियाणा ने मेडिकल के क्षेत्र में भी अच्छा काम किया और एजुकेशन के क्षेत्र में भी अच्छा काम किया।
हरियाणा ने एक और पहल की है सुपर हंड्रेड, जो रेवाड़ी में आपका एक सुपर हंड्रेड के नाम से सेंटर जो बना सबसे पहले, वहां से अनेकों एक बच्चे जो है वो कॉम्पिटिटिव एग्जाम में सफल हुए हैं। क्या आंकड़ा है उसका, और इस बार का जो 2022-24 का जो सेशन है उसमें कितने बच्चे आ रहे हैं?
देखिए, वो बहुत ही सफल रहा है और हमने 2018 में उसको शुरू किया था। तो पहली बार में जब 2020 में रिजल्ट आया तो 25 बच्चे जो थे हमारे आईआईटी में आए थे और हमारे लिए बहुत बड़ी उपलब्धि थी कि आईआईटी में हमारा सरकारी स्कूल का बच्चा रहा, 25 बच्चे रहे, तो हम बेहद खुश थे उससे। और 50 बच्चे ऐसे थे जिसने नीट क्लियर किया। अगली बार जो हमारे बच्चे थे वो 100 में से 28 बच्चे ऐसे थे जिन्होंने जो आईआईटी में गए हमारे, और 64 बच्चे ऐसे थे जिन्होंने नीट क्लियर किया। तो स्वाभाविक ही था कि हम बहुत उत्साहित थे इससे और हमने निर्णय भी लिया कि हम और बढ़ाने वाले हैं। अब की बार 200 बच्चे थे हमारे, एक सत्ताईस बच्चों ने जो जेई का मेंस है वो क्लियर किया हमारा, तो ये बहुत बड़ी उपलब्धि है हमारी। तो बच्चों ने बहुत उत्साह बढ़ाया और अभी तो हमारा जो नीट है वो रह रहा, उसका भी रिजल्ट आएगा। मैं समझता हूँ शायद ये दो सौ के दो सौ ही बच्चे कहीं ना कहीं सेलेक्ट होंगे। तो आप इस सारे को देखते हमने निर्णय लिया <clears throat> कि अगली बार जो हमारा ग्रुप होगा वो छह सौ बच्चों का होगा, सुपर सिक्स हंड्रेड होगा। चार सौ बच्चे जो हैं हमारे वो सीधे सीधे ऑफलाइन एजुकेशन लेंगे और दो सौ बच्चे हमारे ऑनलाइन एजुकेशन लेंगे। और मुझे पूरी उम्मीद है और बेहद खुशी है इस बात की कि सरकारी स्कूल के बच्चे नए आयाम स्थापित कर रहे हैं।
ये इस बार जो आपने 400 बच्चों को ऑफलाइन और 200 बच्चों को ऑनलाइन, अ, इसमें सुपर 600 के नाम से जोड़ा है, आपने सेंटर पंचकुला में अलग-अलग जगहों पर खोलने का फैसला किया था, लेकिन अब क्या ये रेवाड़ी सेंटर में ही पड़ेंगे, बाकी सेंटर नहीं खोलने जा रहे?
देखिए, अभी तक के जो रिजल्ट है ना जी, वो रिवाड़ी के ही बहुत अच्छे हैं। तो हमने विचार किया कि हम रिवाड़ी में ही इसका केंद्र रखेंगे।
तो रेवाड़ी में ही जो बच्चे ऑफलाइन कोचिंग लेंगे उनके रहने खाने और तमाम जो व्यवस्था है वो वही रेवाड़ी में रहेगी।
हाँ, वो सारी सुविधाएं जो है सरकार की तरफ से रहेंगी, पहले भी सरकार की तरफ से ही रही, आगे आने वाले टाइम में भी सरकार की तरफ से रहेंगी।
एक विपक्ष जो है वो लगातार एक आरोप लगा रहा है कि हरियाणा में जो बच्चे हैं उनसे सरकार फीस ले रही है सरकारी स्कूल में पढ़ाने के लिए और प्राइवेट स्कूल में बच्चों को पढ़ाने के लिए सरकार फीस दे रही है, यानी प्राइवेट शिक्षा को बढ़ावा दे रहे हैं, जो बच्चे सरकारी में आना चाहते हैं उनसे फीस ले रहे हैं। ये क्या मसला है, किस बात पर ये विवाद है?
देखिए, पहले तो मैं आपसे निवेदन करूंगा कि आप स्कूल में जाएं और पता कर लें कौन से स्कूल में फीस ली जा रही है, किसी स्कूल में फीस ली जा रही है। अब क्या था कि पहले बाईस स्कूल जो थे संस्कृति मॉडल स्कूल थे, हमने उसको बढ़ा के एक सौ सोलह स्कूल और खोल दिए, अब एक सौ अड़तीस स्कूल हैं। तो उस पर जब विचार किया गया कि हम संस्कृति मॉडल स्कूल ज़्यादा बढ़ाते, बढ़ा रहे थे, तो हमने विचार किया कि किस प्रकार से ये लोगों में और पॉपुलर होता कि लोग सरकारी उसकी तरफ आए। तो पहले तो हमने सीबीएसई से उसको एफिलिएटेड किया, फिर हमने मन में ये भी विचार आया कि जो लोग संपन्न लोग हैं अगर उनके बच्चे आते हैं उनको फीस देने में क्या हर्ज है। तो हमने निर्णय लिया, क्योंकि हमारे यहाँ बहुत अच्छी पढ़ाई है और संपन्न वर्ग के लोग भी अब एडमिशन लेना चाहते हैं। वो लोग अगर बाहर रह के तीन हजार रुपये फीस दे रहे प्राइवेट में, तो पाँच सौ रुपये देने में क्या दिक्कत है, पाँच सौ रुपये देने में कोई दिक्कत नहीं। और मैं समझता हूँ कई बार एक संपन्न व्यक्ति इसलिए एडमिशन नहीं कराता अपना कि मैं तो फीस दे के बच्चे का एडमिशन कराऊंगा, मैं फ्री में पढ़ाता नहीं अपना। तो हमने एक मामूली सी फीस वहां रख दी उसकी, छह सौ सात सौ रुपये फीस अगर रख दी तो वो है केवल अब, लेकिन वो संपन्न वर्ग के लिए है, जो जिसकी आमदन एक लाख अस्सी हजार से कम है उसके ऊपर कोई फीस नहीं है, वहां भी कोई फीस नहीं है। और जहां वो कह रहे हैं कि सरकारी भी देने की बात है, तो जब एक सौ चौंतीस ए समाप्त किया तो सारे कांग्रेस वाले कह रहे थे गलत कर दिया, जबकि हमने आरटीई लागू किया और जिसमें पच्चीस परसेंट बच्चे पढ़ेंगे, तो हमने तो दस की बजाय पच्चीस पे लेके आए, हम तो उसके पक्ष में आए गरीब के। लेकिन उस टाइम ये कह रहे थे उनका क्या होगा। लेकिन ये एक संवेदनशील सरकार है, इसने उसके बाद विचार किया, क्योंकि आरटीई तो पहली क्लास से शुरू हुई ना, तो दूसरी से लेके बारहवीं तक के बच्चे कहाँ जाएंगे।
तो सरकार ने कहा कि जिन बच्चों के हमने एडमिशन करा रखे जो 10 परसेंट गरीब बच्चे हैं उनकी फीस सरकार दे देगी, लेकिन आप एक सौ चौंतीस ए तो नहीं लागू कर सकते, आप एक ही को लागू कर सको। तो एक सौ चौंतीस ए हमने खत्म कर दिया, हमने चिराग एक योजना शुरू की और उसमें कहा कि हम इन बच्चों की फीस देंगे, लेकिन वो स्टेप बाय स्टेप खत्म हो जाएगा। जैसे जैसे आरटी का बच्चा दूसरी में आएगा तो दूसरी में खत्म हो जाएगा, जब वो तीसरी में जाएगा तीसरी में, क्योंकि आरटी का एडमिशन जब भी जिस बच्चे का होगा तो वो पहली क्लास से लेकर आठवीं तक की शिक्षा उसी स्कूल में ग्रहण करेगा और स्टेप बाय स्टेप आगे जाता रहेगा, तो ये सारा का सारा खत्म होता रहेगा। लेकिन क्योंकि अभी दिक्कत थी और अभिभावकों की डिमांड थी कि ये होना चाहिए, तो हम एक संवेदनशील सरकार हमने निर्णय लिया। लेकिन कांग्रेस के अंदर कोई संवेदना नाम की चीज नहीं है। जब कोर्ट ने उनसे कहा 2007 में लागू करने को, उन्होंने किया नहीं। 2014 तक उनकी सरकार रही लेकिन उन्होंने लागू नहीं किया। जब 2015 में हमने लागू किया, 2014 हमारी सरकार आई, हमने लागू किया, तो वास्तविकता में गरीब की तहसील उसकी चिंता करने वाले हम हैं, कांग्रेस की कोई चिंता नहीं। कांग्रेस की चिंता तो केवल और केवल अपनी पॉलिटिक्स है, लेकिन जनता इसको सारे को समझ गई। जिस प्रकार के हालात कांग्रेस के रहे वो इसी वजह से रहे क्योंकि वो चिंता नहीं कर रही गरीब की।
एक आप, आपके स्कूलों में आज भी शिक्षकों की काफ़ी कमी है, आप स्कूलों का कोई रैशनलाइजेशन करने पर विचार करें क्या, और साथ ही रैशनलाइजेशन होगा तो किस तरह से होगा स्कूलों का, और टीचर्स की भर्ती को लेकर क्या कहेंगे?
हाँ देखिए, इस पे हम कर रहे हैं अभी, अब ट्रांसफर ड्राइव हमने खोल रखा और अगस्त लास्ट तक हम सारी ट्रांसफर कर लेंगे और उस उसमें ही रेशनलाइजेशन भी हो जाएगा। तो मैं समझता हूँ काफ़ी कुछ उसमें कवर हो जाएगा, क्योंकि कहीं टीचर ज़्यादा है, कहीं स्टूडेंट कम है तो टीचर ज़्यादा है, कहीं स्टूडेंट ज़्यादा है तो टीचर कम है, वो सारा का सारा ठीक हो जाएगा। दूसरा हम कुछ और भी कर रहे हैं कि मान लीजिए एक ही कैंपस में दो स्कूल हैं तो उसका हेड टीचर एक ही होगा, उसको भी हम इकट्ठा मिला के चलेंगे। एक ही गाँव में अगर कई स्कूल हैं तो उसको भी हम एक ही स्कूल मानेंगे, तो उससे काफ़ी कुछ सहयोग मिलेगा। जिस प्रकार से अनावश्यक इस प्रकार का बोझ बनाया था तो वो कम होगा और पढ़ाई उसमें ठीक होगी। अभी वर्तमान में क्योंकि अगर हम टीचर भर्ती करते हैं तो टाइम लगता है, इतनी बड़ी संख्या में अगर टीचर भर्ती करें टाइम लगेगा, तो इसलिए सरकार ने एक निर्णय लिया कि अभी हम जो रिटायर्ड टीचर हैं उनको रखेंगे, लेकिन जल्दी भर्ती की प्रक्रिया शुरू करके हम टीचरों की पूरी कर देंगे।
बहुत शुक्रिया बातचीत करने के लिए सर। हमारे साथ हरियाणा के शिक्षा मंत्री कंवरपाल गुर्जर मौजूद थे, जिन्होंने प्रदेश में शिक्षा विभाग के जो तमाम फैसले उनकी जानकारी दी। खासतौर पर जो हरियाणा में बच्चों को टैबलेट दिए गए हैं उसकी चारों तरफ सराहना हो रही है और इसी को लेकर आज उज्बेकिस्तान के भी एक प्रतिनिधिमंडल ने हरियाणा के शिक्षा मंत्री और हरियाणा के शिक्षा विभाग के अधिकारियों से मुलाकात की है और इसके लिए सहयोग की अपील की है। वीडियो जर्नलिस्ट विजेंद्र सिंह के साथ पवन सिंह और Janta TV, चंडीगढ़।